जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में बुध ग्रह को नवग्रहों में राजकुमार की संज्ञा दी गई है। इन्हें बुद्धि और तर्क क्षमता का कारक ग्रह माना जाता है। बुध ग्रह मिथुन और कन्या राशि के स्वामी ग्रह भी हैं। दोस्तों, कुंडली में बुध की स्थिति शुभ मानी जाती है, लेकिन जब बुध क्रूर ग्रहों के संपर्क में आते हैं तो परिणाम अशुभ इनके हो जाते हैं। बुध का वर्ण हरा होता है और सप्ताह में बुधवार इन्हीं के दिनों को माना जाता है। 26 अगस्त 2019 सोमवार की दोपहर एक बजकर छप्पन मिनट पर बुध ग्रह सिंह राशि में गोचर कर रहे हैं और 11 सितंबर बुधवार की सुबह तक इसी राशि में स्थित रहेंगे। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सिंह राशि की, क्योंकि सिंह राशि में ही बुध का ये गोचर हो रहा है तो सिंह राशि वाले जातकों के ऊपर इस गोचर का क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो आपसे निवेदन है, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और पास ही बने बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर दें। साथ ही हम आपको बताएंगे एक विशेष उपाय जिसको यदि आप इस दौरान करते हैं तो आपके लिए विशेष शुभ फलों की प्राप्ति होगी। बुध का ये गोचर 26 अगस्त से 11 सितंबर तक रहने वाला है, यानी ये 15 दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। बुध का गोचर आपकी राशि में ही हो रहा है, इसलिए आपके लग्न में बुध बुध ग्रह इस समय स्थापित रहेंगे और प्रथम भाव स्वयं का कारक होता है, इसलिए इस गोचर के दौरान आपके सामाजिक मान सम्मान में वृद्धि होगी, आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा, एक गजब की आकर्षण शक्ति आप में अंदर रहेगी। इस दौरान आप अपनी भाषा शैली का अच्छे से उपयोग करेंगे, भाषा शैली में रचनात्मकता आएगी, आप लोगों के बीच आकर्षण का केंद्र बन सकते हैं। सिंह राशि के जातकों के लिए बुध का ये गोचर इस अवधि को खास बनाने वाला है। ये अवधि आपके व्यक्तित्व में चार चांद लगा सकती है। इसके अलावा आप इस गोचर के दौरान विभिन्न सामाजिक कार्यक्रमों में भी हिस्सा ले सकते हैं। पारिवारिक स्तर पर देखें तो ये गोचर काल आपके परिवार के सदस्यों के लिए काम में सहयोग करने वाला भी साबित होगा। अगर आप शादीशुदा हैं तो ये गोचर की अवधि आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं, उनकी किसी पसंदीदा जगह पर छुट्टियां मनाने जा सकते हैं। और यदि हम प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध इस समय बेहद अच्छा रहेगा। आप माता पिता से अपने पार्टनर को मिलवाने का काम कर सकते हैं, ये आपके लिए बेस्ट समय होगा, आपके पेरेंट्स इस समय मान सकते हैं। दोस्तों, बुध का ये गोचर सिंह राशि के लिए हर दृष्टि से विशेष फलदायी साबित होगा और अधिक शुभ फल की प्राप्ति के लिए आप बुधवार के दिन ब्राह्मणों को चीनी दान करें। यदि आप बुधवार के दिन ब्राह्मण को चीनी दान करते हैं, किसी मीठे का दान करते हैं, तो आपके आर्थिक व्यापार से आपके हर कार्य में चार चांद लग सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।